नमस्कार, Gharelu Upchar में आपका स्वागत है। आप कहीं भी रहें, खुशहाल रहें और बेकार न बैठें। और गलत लोगों से व्यवहार लगाएंगे तो गलत ही आपको शिक्षा प्राप्त होगा। अच्छे व्यक्तियों के साथ रहेंगे तो अच्छा व्यवहार आपको प्राप्त होगा। तो अच्छाई के तरफ ध्यान देना चाहिए। तो साथियों, जहाँ तक हमें समझ आता है वहाँ तक आप लोगों को बताता हूँ। तो आज हम इस वीडियो में एक रुद्राक्ष का वीडियो दे रहा हूँ। तो इसमें आपको सात मुखी या ग्यारह मुखी धारण करना होगा। लाल रंग के धागे में मैं वह दिखाऊंगा। तो यह रुद्राक्ष हर प्रकार के मुसीबत संकटों से बचाव करता है। यदि आप पर कोई मुसीबत आ पड़ी हो, कोई रास्ता न दिखाई दे रहा हो, या आप कोर्ट कचहरी के मामले में फंस गए हों, जीवन केवल संघर्ष ही रह गया हो, तो आप रुद्राक्ष धारण करके शीघ्र ही सभी मुसीबतों से छुटकारा पा सकते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको वह रुद्राक्ष दिखा दूं। तो देखिए, यह सात मुखी है, लेकिन आपको सात या ग्यारह वाला लेना है। तो हमारे पास ग्यारह मुखी नहीं है, हमारे पास सात मुखी है। ये देखिए, ये सात मुखी है। तो इसको लाल धागे में गूंथ कर गले में धारण करना होगा।
आपकी समस्या शीघ्र ही हल हो जाएगा। तो ये सब परेशानियों को, मुसीबत को झेलने वाला रुद्राक्ष है। आप इसे आसानी से न लें। और फिर एक बार सुन लें, सात मुखी हो या ग्यारह मुखी, दोनों में से सिर्फ़ आपको एक पीस लेना होगा जी। और लाल धागे में गूंथ कर किसी अच्छे दिन को धारण कर लें। अगर इन सब परेशानियों से जूझ रहे हैं तो तो हम इसी तरह से आपको आगे भी वीडियो देता रहूँगा और आप घर बैठे इस वीडियो का फ़ायदा उठा सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही और हमें दीजिए इजाज़त। नमस्कार।